एसे नमस्कार भाइलोग्त श्वागत इस वीडियो में और आज के वीडियो में हम बात करने वाला है कि क्यों अपम अपने आइफोन को पुराने ना एफोन से है उसको स्लो डाउन कर रहा है कि राम टैने यह करने के लिए कैसे तो बैसंगली होता यह है कि आइफोन जितने भी पुराने आइफोन 6 7 में मैसुस हुआ है कि मतलब वो स्लो होते जा रहा है धीरे-धीरे तो बिसेकली अगर आप उसको उसके प्रोसेसर को कम यूज करेंगे करेंगे एक तो एपल का जितना भी आइफोन साथ है वो सब ऑबर क्लॉक्ट होता है मतलब ज़रो से जादा जो इसको बूस्ट किया आता से पर्फॉर्मेंस को कोई भी लाग ना हो कोई भी पर्फॉर्मेंस इसुने हो नहीं हो तो फाइस जो एपल है चाहता है कि उसके ब्लॉक स्पीड को कम करके उसका जो सबैल लाइफ क्टेंड जैसे कौट क्कॉल क्लॉक्टëपीड कम होगा तो पॉट में इसका निदान यह बार्ट लंभी और आप तो सही से चलना शुरू हो जाएगा मतलब उसके बाद कोई इसू नहीं रहाएगा यही वज़ा है कि हम बार बार बूलते हैं कि फुराना आइफून नहीं लेना चाहिए लेकिन फिर भी आइपल का जो लोगो होता है उसका चमक सबको इतना पसंद है कि फिर भी आइफून 5 लेता आइफून 6 लेता आइफून 6 और 5 लेना ही नहीं चाहिए आपको आइफून 7 लिजिए उसके बाद कर लिजिए ठीक है आइफून 7 भी लेना चाहिए लेकिन फिर भी कोई बात नहीं लेना लेने का महने तो ले सकते हैं आइफून 7 तो यहीं बात है कि आइफून जो पाना है तो सिंपल है बैटरी बदल देजिए आपका जो चुटकारा मिल जाएगा तो उम्हेद करते हैं इस वीडियो रहा होगा और अगर है तो हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए आप से अगले वीडियो में तब तक लिए जह नजय बारत पीस आओट